या फिर आप जो हमारी नारियल की टेक्निक रहती है, नारियल की टेक्निक से आप सिर्फ नारियल को आपको हाथ पे रखना है और अपने एरिया या अपनी जो भी ज़मीन वहाँ पर घूमना है। जब ये नारियल सीधा हो जाए तो आप उस पॉइंट को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अब यह जो मेथड है यह कितनी साइंटिफिक है। 200 फीट बोरवेल करवाने में हमारा कितना खर्च आएगा? 200 फीट ही क्यों? इसके दो कारण हैं। पहला, भारत के अधिकतर राज्यों में सामान्यतः 200 फीट की गहराई पर पानी मिल जाता है। वह जब हम 200 फीट गहराई से ज़्यादा बोरवेल कराते तो इसमें हमारी काफ़ी ज़्यादा लागत भी आती है और कई सारी परेशानियां भी आती है। दूसरा कारण यह है कि हमारा जो यह बोरवेल है यह खुद 200 फीट की गहराई पर लगा हुआ है, इसलिए हमने 200 फीट लिया है। 200 फीट बोरवेल करवाने में हमारी कितनी लागत आई, यह जानने के लिए हम इन पांच पॉइंट्स पर बात करेंगे। पहला, identify borewell point. Borewell point को ढूंढना और उसे फाइनल करना। दूसरा, borewell drilling cost. 200 feet drilling कराने में हमारी कितनी लागत आएगी। तीसरा, बोरवेल लगवाने के लिए हमें क्या-क्या इक्विपमेंट लगेंगे। चौथा, top five branded submersible pump. पांचवा, कुल कितना खर्च आएगा 200 फीट बोरवेल लगवाने। सबसे पहले तो आप इस वीडियो को लाइक कर दें, क्योंकि यह वीडियो ना सिर्फ किसान भाइयों के लिए ज़रूरी है, बल्कि जो भी अपना नया घर बनवा रहे और वहाँ पर बोरवेल लगवाना चाहते उनके लिए भी ज़रूरी। इसलिए आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। अब हम सबसे पहले बात करते हैं कि जो भी हमारी ज़मीन है वहाँ पर हम किस तरह से बोरवेल पॉइंट को ढूंढ सकते हैं और पता कर सकते हैं कि यहाँ पर हमें बोरवेल पॉइंट लगाना चाहिए। इसके लिए आप अपने एरिया के किसी भी सर्टिफाइड जियोलॉजिस्ट की मदद ले सकते हैं। वह आपकी ज़मीन पर शोध करेगा और उसके बाद में आपको एक पॉइंट बताएगा कि यहाँ पर बोरवेल लगवाने पर आपको पानी मिल सकता है। या फिर आप जो हमारी नारियल की टेक्निक रहती है, नारियल की टेक्निक से आप सिर्फ नारियल को आपको हाथ पे रखना है और अपने एरिया या अपनी जो भी ज़मीन वहाँ पर घूमना है। जब ये नारियल सीधा हो जाए तो आप उस पॉइंट को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अब यह जो मेथड है यह कितनी साइंटिफिक है और इस पर कितना भरोसा कर सकते हैं, इस पर हम किसी वीडियो में डिटेल में बात कर सकते हैं। पर अभी के लिए आप किसी भी अपने एरिया के जियोलॉजिस्ट से बात करें, वह आपको पॉइंट ढूंढ के दे देगा। पॉइंट ढूंढने के बाद अब बात करते हैं कि 200 फीट बोरवेल ड्रिलिंग करवाने में हमारा कितना खर्च आएगा। तो देखिए, 0 से 100 फीट की गहराई पर अगर आप ड्रिलिंग करवाते तो इसमें आपकी लागत 70 से 80 रुपये पर फीट के हिसाब से आती है। फिर जब हम 101 से 200 फीट की गहराई पर ड्रिलिंग कराते तो इसमें हमारी लागत नब्बे रुपए से लेकर सौ रुपए के बीच में आती है। इस तरह से ज़ीरो से सौ फीट की गहराई पर ड्रिलिंग करवाने में हमारी लागत आई आठ हज़ार रुपये और एक सौ एक फीट से दो सौ फीट की गहराई पर ड्रिलिंग करवाने में हमारी लागत आई दस हज़ार रुपये। अब हम 40 फीट की केसिंग भी कराते हैं, हमारी जो भी मिट्टी की पतली सतह रहती है वहाँ तक के लिए। तो यह 40 फीट की गहराई तक आप जब केसिंग कराते तो यह हमें ढाई सौ रुपये से तीन सौ रुपये पर फीट के हिसाब से लगती है। इस तरह से 40 फीट की गहराई पर केसिंग कराने में हमारा खर्च आएगा बारह हजार रुपये। अब हम इन तीनों खर्च को जोड़ लेते तो जीरो से 100 फीट की गहराई पर हमारा खर्च आया था आठ हजार रुपये, एक सौ एक फीट से 200 फीट की गहराई पर हमारा खर्च आया था दस हजार रुपये और 40 फीट की केसिंग करवाने में हमारा खर्च आया था बारह हजार रुपये। इस तरह से हमारा कुल खर्च आया तीस हजार रुपये, यानी कि 200 फीट बोरवेल ड्रिलिंग कराने में हमारी कुल लागत आई तीस हजार रुपये। अब यहाँ पर आप जो भी जियोलॉजिस्ट की मदद लेंगे वह लगभग लगभग आपसे 2000 से 3000 के बीच में चार्ज करेगा। हम इसका एवरेज पच्चीस सौ रुपये लेते हैं, यानी कि पॉइंट आइडेंटिफाई करने का हमारा खर्च आया पच्चीस सौ रुपये। अब हम आते हैं हमारे तीसरे पॉइंट पर। बोरवेल लगवाने के लिए हमें कौन-कौन से इक्विपमेंट लगेंगे और इनमें हमारा कितना खर्च आएगा। तो बोरवेल लगवाने के लिए हमें कुल ये छह से सात इक्विपमेंट लगेंगे। पहला हमारा सबमर्सिबल पंप लगेगा पाँच एचपी का, क्योंकि 200 फीट की गहराई के लिए हमें पाँच एचपी का सबमर्सिबल पंप लगेगा। दूसरा हमारा लगेगा स्टार्टर बॉक्स। तीसरा बोर पाइप 20 फीट वाले, ये कुल हमें आठ लगेंगे। कैसे लगेंगे वह हम आगे जानेंगे। केबल वायर लगेगा 200 फीट, फिर सर्विस वायर लगेगा पोल से जो हमारे स्टार्टर बॉक्स है वहां तक आने के लिए, फिर एक गेट वॉल लगेगा, कुछ क्लिप्स लगेगी और जीए वायर लगेगा। हम सबसे पहले जो हमारा सबमर्सिबल पंप है पाँच एचपी का, इसमें कितना खर्च आता है वह निकालते हैं। तो देखिए टॉप पाइप सबमर्सिबल पंप कुछ इस तरह से इन कंपनियों के आते हैं। क्रमटोन का आता है, फिर एक किर्लोस्कर का भी सबमर्सिबल पंप अच्छा आता है, फिर सीआरआई सबमर्सिबल पंप भी अच्छा आता है, जिंदल का भी सबमर्सिबल पंप अच्छा आता है और we guard का भी सबमर्सिबल पंप अच्छा आता है। अगर आप किर्लोस्कर का सबमर्सिबल पंप लेते पाँच एचपी का तो इसमें आपकी लागत पैंतीस हजार पाँच सौ रुपये के आसपास तक आई। स्टार्टर बॉक्स आपको पाँच हजार रुपये में काफी अच्छी क्वालिटी का मिल जाएगा। बोर पाइप लगेगा, बीस फीट का एक पाइप आए और हमने चालीस फीट की केसिंग कराई थी तो हमें कुल 160 फीट तक का बोर पाइप लगेगा। इस तरह से हमें कुल आठ पाइप लगेंगे और एक पाइप नौ सौ रुपये के आसपास तक आएगा। इस तरह हमारा बोर पाइप का खर्च आएगा सात हजार दो सौ रुपये। हमें केबल वायर 200 फीट के आसपास तक लगेगा। अब केबल वायर छाछठ रुपये पर मीटर के आसपास आता है। इस तरह हमारा केबल वायर का खर्च आएगा तेरह हजार रुपये। थ्री फेस सर्विस वायर का हमारा खर्च आएगा पच्चीस सौ रुपये। गेट वॉल का हमारा खर्च आएगा दो हजार रुपये। इलेक्ट्रिशियन का हमारा खर्च आएगा पच्चीस सौ। दो सौ फीट की गहराई में बोरवेल करवाने में हमारा किन किन का खर्च आया वह एक बार फिर से हम देखते हैं। तो ड्रिलिंग का हमारा खर्च आया था तीस हजार रुपये। फिर सबमर्सिबल पंप पाँच एचपी का हमारा खर्च आया था पैंतीस हजार पाँच सौ रुपये। जियोलॉजिस्ट का हमारा खर्च आया था पच्चीस सौ रुपये। स्टार्टर बॉक्स का हमारा खर्च आया था पाँच हजार रुपये। दो सौ फीट केबल वायर का हमारा खर्च आया था तेरह हजार रुपये। बोर पाइप का हमारा कुल खर्च आया था सात हजार आठ सौ रुपये। थ्री फेज सर्विस वायर का हमारा खर्च आया था पच्चीस सौ रुपये। गेट वॉल व एक्सेसरी का हमारा खर्च आया था दो हजार रुपये। इलेक्ट्रिशियन की हमारी लागत आई थी पच्चीस सौ रुपये और लेबर cost आया था पंद्रह सौ रुपये। इस तरह हमारा कुल खर्च आया एक लाख एक हजार सात सौ रुपये, यानी कि दो सौ फीट बोरवेल लगवाने में हमारी कुल लागत आई एक लाख एक हजार सात सौ और यह पूरा का पूरा खर्च आठ इंच बोरवेल का था। आप दस इंच बारह इंच तक भी बोरवेल करा सकते हैं, या पूरी तरह से निर्भर करता है आपके एरिया के ऊपर और कितनी गहराई पर आपको पानी मिलता है। तो इस वीडियो के माध्यम से आपने जाना कि 200 फीट बोरवेल करवाने में हमारा कितना खर्च आता है और किन-किन में हमारा खर्च आता है। यह जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर, शेयर कर और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद किसान भाइयों। जय जवान जय किसान।